Welcome to GlamWorldTalks. आप लोगों में से कई सारे लोगों को ये लगता होगा कि आखिर इस जोकर को MunawarFaruqui से तकलीफ क्या है।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
वैसे तो इस जोकर को MunawarFaruqui से बहुत सारी चीज़ों को लेकर तकलीफ है। इसको तकलीफ है कि MunawarFaruqui शो जीत गया। इसको तकलीफ है कि इसको घर के अंदर MunawarFaruqui के सामने इतनी बार बिग बॉस ने, सलमान खान ने, सोहेल खान ने, अरबाज खान ने, बाहर से जितने गेस्ट आए उन्होंने, सबने इतनी बार MunawarFaruqui के सामने इसको जलील किया।
अनुराग ने जोक मारने की कोशिश करी, आप लोगों ने ताली भी नहीं बजाई।
इसको तकलीफ़ है कि MunawarFaruqui के सामने इसको कान पकड़ के उठ बैठ करना पड़ा। इसको तकलीफ़ है कि MunawarFaruqui के सामने इसको वॉक ऑफ शेम करना पड़ा। इसको तकलीफ़ है कि जिस दिन इसको घर से बाहर निकाला गया उसके एक दिन पहले से MunawarFaruqui ने इसकी बैंड बजा के रखी थी, इसकी धज्जियां उड़ा दी थी और उसके बाद MunawarFaruqui ने ही इसको जैसा कि कहा था कि कौवे में बांध के तुझे उड़ा दूंगा,
वो जो कौवा आता है ना उसमें बांध के तेरे को बाहर भेज दूंगा। ओ।
वैसे MunawarFaruqui ने इसको घर से बाहर भी निकाला धक्के मार के, वो भी वो भी कोई इज्जत के साथ नहीं, काफ़ी उसकी इज्जत की नीलामी करके इसको घर से बाहर भेजा। लेकिन ये सारी चीज़ें जो हैं ये तो हैं ही एक रीज़न जिसके कारण इस जोकर को मुनावर से प्रॉब्लम है। लेकिन सबसे बड़ा जो रीज़न है इस जोकर का मुनावर से इतना चिढ़ने का, वो रीज़न है लड़कियों का।
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
जी हाँ, आपको सुनने में ये थोड़ा अजीब लगेगा लेकिन मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, उसके बाद आपको ये बात समझ में आ जाएगी। जिस तरह से किसी भी स्कूल या कॉलेज में ऐसा लड़का नहीं होता जिसको ये पीछे बहुत सारी लड़कियां पागल होती हैं, बहुत सारी लड़कियां उसको अटेंशन देती हैं, लड़कियां उसके साथ हैंग आउट करना पसंद करती हैं, और वहीं पे कुछ ऐसे लड़के होते हैं जो कि इस चीज़ को देख के बहुत जलते हैं क्योंकि उनको लड़कियों को से बिल्कुल भी अटेंशन नहीं मिलता। जोकर जो है वैसा ही प्राणी है जिसको कि लड़कियों से जो अटेंशन नहीं मिलता और मुनावर को जो इतना ज़्यादा लड़कियों से अटेंशन मिलता है, इस चीज़ से लेके ये जो हमारा ठरकी आदमी है जोकर, इसको उस बात से प्रॉब्लम है। सबसे बड़ी दिक्कत जोकर को इसी बात से है। और ये आदमी जेलसी के कारण अंदर से इतना जल गया है कि अब जो है social media पे फेक न्यूज़ भी फैलाता है, कुछ भी झूठी खबर फैला देता है कि MunawarFaruqui को जबलपुर में पीटा गया, यहाँ गया वहाँ गया, जबकि MunawarFaruqui आराम से बड़े-बड़े फ़ैन मीट्स कर रहा है। मीडिया फैंस के बीच में इतना क्रेज़ है, जितने भी सेलिब्रिटीज़ हैं उसके बीच में उसका इतना क्रेज़ है, बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ उसको पसंद कर रहे हैं, लेकिन ये जो आदमी है वो फेक न्यूज़ फैला रहा है। आपको पता है कि कल ही सुप्रीम कोर्ट ने गलत न्यूज़ फैलाने के कारण सुधीर चौधरी और आज तक पर जुर्माना लगाया है।
इंडिया में फेक न्यूज़ फैलाना एक क्राइम है, लेकिन ये आदमी फेक न्यूज़ जो है फैलाते ही रहता है जोकर मुनावर के बारे में। हर रोज़ कुछ ना कुछ नया झूठा नैरेटिव लेके आ जाता है। जब ये जोकर घर के अंदर गया तो वो एक नैरेटिव के साथ गया कि MunawarFaruqui ने किसी रिलीजन का अपमान किया है। हमने एकदम बहुत ही डिटेल में लगभग 35 मिनट का एक वीडियो बनाया है जिसमें इस बात को एकदम अच्छे से क्लियर किया है कि MunawarFaruqui ने कैसे किसी भी धर्म, किसी भी देवी देवता का कभी अपमान नहीं किया और सिर्फ आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट एक प्रोपेगेंडा उसके खिलाफ चलाया गया है। उस वीडियो को आप जाकर देख सकते हैं, हमारे आई बटन में भी मिल जाएगा और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो जोकर सबसे पहले घर के अंदर ये वाला नैरेटिव लेके गया, लेकिन घर के अंदर रिलीजन की बात वो कर नहीं सकता था। तो वो बस बैठे-बैठे देखता रहा और स्टार्टिंग में गया बहुत ही चहक के कि मैं जाऊंगा, babu bhaiya के सामने कोई बोल सकता है क्या। उसको लगा कि मैं elvish की 2-3 लाइन कॉपी करूंगा, बस मेरा एकदम घर के अंदर भोकाल हो जाएगा। और मुनावर ने वहीं पर उसकी बोलती बंद कर दी पहले दूसरे दिन ही, जबकि किचन में बहुत ही वायरल आपने क्लिप देखा होगा, मुनावर उससे पूछता है कि भाई तूने क्या किया, काम, काम गिनवा चुपचाप यहाँ से।
तूने चॉपिंग क्या किया? सुबह काटा भाई। क्या?
तो डे वन से घर के अंदर और घर के बाहर जोकर जोकर साबित होने लगा और बाहर भी आज की डेट में उसके असली नाम से ज़्यादा लोग जोकर के नाम से उसको पहचानने लगे। ये किचन वाला जो इंसिडेंट हुआ जिसमें MunawarFaruqui ने जोकर की बोलती बंद कर दी, उसके बाद ये लगा कि ये पहले से अपना स्ट्रेटजी बना के आया है एंटी मुनावर होने का। लेकिन उसके बाद जो घर में चीज़ें होने लगी और घर से बाहर निकलने के बाद जो चीज़ें हुई हैं, उससे क्लियर हो जाता है कि ये मामला जो है सिर्फ और सिर्फ जो ठरकी जोकर है इसका लड़कियों का है और कोई भी नहीं है। घर में पहले वीक में ही आपने देखा होगा कि mannara के साथ मुनावर की दोस्ती होने लगती है। बिना किसी बाहर के इन्फॉर्मेशन से घर के अंदर ही लोग हैशटैग Munara वाली बात करने लगते हैं। सब कोई khanzadi से लेके सब कोई Munara Munara करने लगते हैं। घर में आपने फर्स्ट वीक में ही देखा कि सोनिया बंसल जो है वो मुनावर के साथ फ्लर्ट कर रही थी। उसके बाद आपने देखा AnkitaLokhande बहुत ही क्लोज थी मुनावर से। ईशा मालवीय भी बाहर से शायद सोच के गई थी, वो भी मुनावर से बहुत ज़्यादा चेप हो रही थी, जिसके कारण अभिषेक को प्रॉब्लम भी हो रही थी, उसने ईशा का हाथ भी मरोड़ दिया था।
मत कर, छोड़, छोड़ दे, छोड़ दे, मत कर, छोड़।
तो घर के अंदर जितनी भी लड़कियां थीं, चाहे वो उसके बाद आप जो सीनियर लेडीज़ जिग्ना जी, रिंकू जी ले लीजिए, उनकी बात कर लीजिए, सारे के सारे मुनावर को इतना अटेंशन दे रहे थे और जोकर को बिल्कुल भी लड़कियों का अटेंशन नहीं मिल रहा था। यहाँ से उसके अंदर जो है ना, बस उसके अंदर वो वाली फीलिंग आ गई कि मुनावर को इतने लड़कियों से अटेंशन मिल रहा है, मुझे नहीं मिल रहा है। जोकर ने फिर क्या किया कि जो मुनावर की जो दो दोस्त थी, khanzadi और mannara, इसने जानबूझ के इन दोनों से दोस्ती किया। mannara के साथ भी mannara ने कभी इसको अपनी तरफ से बेस्ट फ्रेंड बेस्ट फ्रेंड नहीं बोला, लेकिन इसने खुद से अपने एक नैरेटिव चलाया। पहले सबके सामने बात रखा कि लोग मुझे और mannara को लिंक कर रहे हैं, जबकि पूरे घर में कोई लिंक नहीं कर रहा था। और सना ने बहुत ज़बरदस्त रोस्ट भी किया कि भाई ये तो एकदम नकली बात लग रहा है, तो झूठ लग रहा है, आखिर जोकर के साथ अनुराग के साथ कोई कैसे लिंक कर सकता है mannara को, मुनावर के साथ फिर भी समझ में आता है। तो वो बहुत ही इपिक रोस्ट था।
तेरा और मेरा रिश्ता तुझे और मुझे पता है, तो हमें किसी को जस्टिफाई करने की जरूरत नहीं है इस घर में।
हाँ। हाँ। कोई राइडर के साथ कैसे लिंक अप कर रहा है?
उसके बाद वो खुद से जोकर जो है Munara को लेके आता है पेड़ के नीचे और कहता है कि हम अनाउंस करने वाले हैं बेस्ट फ्रेंड। उसको पहले इमोशनली वो करता है ब्लैकमेल और उसको कहता है कि चल अभी पेड़ के सामने खड़ा होकर बोल कि मैं तेरा बेस्ट फ्रेंड हूँ।
हम एक रिलेशनशिप डिक्लेयर कर रहे हैं इस घर में अपना।
और वो खुद से अपने आप को बेस्ट फ्रेंड डिक्लेयर करवा लेता है Munara से। और Munara तो डम्ब है ही, उसको जोकर चिंटू जैसे लोग जो मैनिपुलेट कर लेते हैं तो उसका कितना दिमाग होगा आपको पता ही है। तो जोकर खुद से अपने आप को Munara का दोस्त बनाता है, खुद से वो khanzadi का दोस्त बनाता है और सबसे वो क्या बात करता है, ट्वेंटी फोर सेवन सिर्फ मुनावर की बुराई। तो मुनावर को लेके वो ऑब्सेस तो है ही, लेकिन सारी की सारी लड़कियों वाला जो है मेन मैटर है उसका। इतना हाथ पैर मारने के बाद भी मुनावर का मुंकिता हैशटैग चला, मुनीषा हैशटैग चला, उसके बाद Munara तो स्टार्टिंग से चल ही रहा था। सबको ही लड़कियों के साथ मुनावर का जो है नाम जुड़ रहा था, पर इसको कोई अटेंशन नहीं मिल रहा था। जिस समय ये घर से बाहर निकला, जब मुनावर ने धक्के मार के इस जोकर को घर से बाहर निकाला, तो बाहर आके वो रील क्या देखता होगा, जब भी फ़ोन खोलता होगा, Instagram खोलता होगा, उसको सारे वही रील्स दिखते होंगे, Munara वाले रील्स दिखते होंगे, अंकिता की टीम मुंकिता वाली जो रील्स शेयर करती थी, ईशा के बहुत सारे फैंस हैशटैग मुनीषा वाले जो हैं वो रील्स वायरल कर रहे थे, तो उसको ये देखने को मिलता है। जब MunawarFaruqui फिनाले में पहुंचता है तो मुनावर के फेवर में जितनी भी फीमेल सेलिब्रिटीज और इन्फ्लुएंसर हैं उनकी सपोर्ट की बाढ़ लग जाती है, चाहे उसकी जितनी भी को एक्ट्रेसेस रही हों, चाहे वो जानवी हो, रश्मीत कौर हो, उन लोगों ने मुनावर को सपोर्ट किया। उसके अलावा बड़ी हीरोइन जैसे जैकलिन फर्नांडिस हो, उन्होंने सपोर्ट किया। क्रिकेटर युजवेंद्र चहल हैं, उन्होंने उनकी वाइफ धनश्री वर्मा, उसने सपोर्ट किया। फलक नाज हो गई, पूजा भट्ट ने भी MunawarFaruqui को डिफेंड किया। उसके अलावा कई सारे इन्फ्लुएंसर जैसे रोशनी वालिया हो गई, उसके अलावा आशिका भाटिया हो गई, अवनीत कौर हो गई, आसना कंचनवाला हो गई, सना मकबूल हो गई। लड़कियों की एकदम सपोर्ट की बाढ़ सी लग गई थी, जहां पे एक फेम डिगर घर के अंदर जाके मुनावर पे टू टाइमिंग वाला इल्ज़ाम लगाती है, जिसमें कि वो खुद ही अच्छे से एक्सपोज हो गई, क्योंकि वो खुद ही घर में बोल देती है कि ना हमारा कोई रिलेशनशिप था, ना हमारा कोई कमिटमेंट था। सारी बातें वो घर के अंदर खुद ही बोल के एक्सपोज हो जाती है।
You guys were together before?
No, we were never in a committed relationship.
Okay.
हम रिलेशनशिप में नहीं थे, लिव इन तो दूर की बात है।
और बाहर भी सारे लोगों ने धज्जियां उड़ा दी उसकी एक्सपोज करके कि वो सिर्फ और सिर्फ मुनावर के नाम पे फेम लेने, बिग बॉस में एंट्री लेने आई थी और वो उसको मिल गया, उससे ज़्यादा उसका कोई मकसद नहीं था। ना मुनावर ने किसी लड़की के साथ कोई टू टाइमिंग किया और अब उस फेम डिगर को कोई पूछता भी नहीं है। कुछ लोग हैं जो कि उसके फोटोग्राफ वीडियो शेयर करते रहते हैं, वो लोग भी उसको किस चीज़ के लिए फॉलो करते हैं वो आप लोगों को पता ही है कि क्या रीज़न है। कुछ लोग जो उसको फॉलो करते हैं वो क्यों करते हैं फॉलो। तो जोकर जब बाहर निकल के देखता है तो उसको सारे के सारे अपने फीड में सिर्फ यही दिखाई दे रहा होगा। जोकर को और जेलेसी होती है कि उसको कोई लड़की भाव नहीं दे रही, उसको निकाला गया तो कोई लड़की आके ये नहीं कह रही है कि उसको गलत निकाला गया या सही निकाला गया। फिर उसके बाद जब MunawarFaruqui जीतता है, जीतने के बाद रोज़ रोज़ MunawarFaruqui का एक नई लड़की के साथ आता है फ़ोटो और उस पर पूरी की पूरी मीडिया, पूरे के पूरे फैंडम्स जो है वो ढूंढने में लग जाते हैं कि ये लड़की कौन है।
MunawarFaruqui का सबसे पहले आसना कंचनवाला के साथ फ़ोटो आता है, सारे के सारे लोग ढूंढने लग जाते हैं कि ये लड़की कौन है, और वो आसना कंचनवाला जो हैं वो मुनावर के साथ इतना कंफर्टेबल दिखती हैं। उसके बाद सना मकबूल के साथ फ़ोटो, फिर ओडी के साथ पार्टी में एक लड़की के साथ फ़ोटोग्राफ आता है, वो लड़की मुनावर के साथ बहुत ही कंफर्टेबली डांस कर रही होती हैं और उसके साथ काफ़ी फ्रेंडली दिखती हैं, तो उसके बारे में लोग ढूंढने लग जाते हैं। अब जोकर ये भी देखता है बेचारा कि ये सारी की सारी लड़कियां इसको क्या हो गया है जो मुनावर को इतना प्यार दे रही हैं, इतना सपोर्ट कर रही हैं और उसके साथ इतना फ्रेंडली हैं। उसके बाद bigg boss 17 की रियूनियन पार्टी होती है, जो ईशा मालवीय घर के अंदर मुनावर के बारे में बुरा बोल रही थी लास्ट के दिनों में, वो मुनावर के साथ फ़ोटो खिंचवाना चाहती हैं, मुनावर के साथ अपना फ़ोटो और जो उसके साथ इवेंट में जाती है वो रील शेयर करती है, स्टोरी शेयर करती है अपने प्रोफाइल पे। ईशा के जितने फैंस हैं वो जाके राघव शर्मा जो है डीएमएफ प्ले वाला उसको जाके कमेंट करते हैं कि हम लोगों को ईशा और मुनावर का साथ में जो है प्रोजेक्ट चाहिए, साथ में म्यूजिक वीडियो चाहिए। फिर रियूनियन पार्टी के अगले दिन मुनावर की एक और लड़की के साथ दिखती है शिवांगनी के साथ, तो उसके बारे में लोग ढूंढने लग जाते हैं कि ये कौन लड़की है। अब जोकर बेचारा ये सारी चीज़ें देखता है और उसके अंदर से बस ये एक जो है इनसिक्योरिटी और एक इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स उसके अंदर घर करने लगती है कि सारी की सारी लड़कियां इसको इतना भाव क्यों दे रही है। घर के अंदर उसने mannara के साथ खुद से ज़बरदस्ती अपने आप को लिंकअप किया। बाहर निकलने के बाद भी khanzadi ने आज तक अनुजादी या कुछ भी ऐसा नहीं बोला। खुद से वो बाहर निकलने के बाद अपने आप को khanzadi के साथ बोलता है कि मैं प्रोजेक्ट करूंगा, गाना करूंगा। अपने मुंह से अनुजादी बोलता है, khanzadi और अनुराग का गाना आएगा, उसको भी गोली देता है कि एक घंटे में जो है एक मिलियन कमेंट आ जाएंगे, जबकि 20 घंटे में 20,000 कमेंट भी उसके गाने पे आया नहीं था।
बट khanzadi एक गाना हम लोग करेंगे साथ में, प्रॉमिस?
Definitely promise.
ये प्रो, ये प्रॉमिस अनुजादी कर रहे हैं आपसे। अगर ये गाना चाहिए, कितने कमेंट, हजार कमेंट बोल, जो तेरे मन में है वो बोल।
Um, 30,000 comments.
30,000 कमेंट khanzadi को ना अनुजादी के करके ऐसे कमेंट चाहिए। 30,000 कमेंट khanzadi ने बोला है, उसको भी हमारे रिकॉर्ड्स के बारे में नहीं पता। हमारे पता कितने, हमारे इंडिया में दो म्यूजिक वीडियो के रिकॉर्ड्स हैं 1 मिलियन कमेंट के।
Oh.
30,000 कमेंट khanzadi को थोड़ा ब्रोसेना की पावर चेक करा। अनुजादी we want, अगर लोग कमेंट करेंगे अनुजादी।
तो khanzadi को भी बेवकूफ़ बनाता है, khanzadi के साथ भी वो अपना नाम खुद से जोड़ता है, khanzadi उसके साथ अपना नाम नहीं जोड़ती। उसके अलावा उसकी बिग बॉस की कोई भी कंटेस्टेंट उससे कोई कांटेक्ट नहीं रखती। और वही MunawarFaruqui के साथ चाहे मनस्वी हो, सना रईस खान हो, या जितनी भी घर की फीमेल कंटेस्टेंट थी, सारी की सारी उसके साथ फ़ोटो खिंचाना चाहती हैं, सब के सब उसके साथ अपना फ़ोटो स्टेटस स्टोरी शेयर करते रहती हैं। फिर MunawarFaruqui का hina khan के साथ गाना आता है, वो देख के जोकर और जल जाता है। hina khan के साथ गाना आता तो आता, लेकिन hina khan के साथ जो ऑफ स्क्रीन बीटीएस की जो फ़ोटो वीडियोज़ आई, जो व्लॉग में देखने को मिला या फिर गाने के रिलीज के बाद मुनावर और हिना जिस तरह से मिले, जिस तरह से जोकर जो है वो देखता है कि hina khan MunawarFaruqui के साथ इतना कंफर्टेबल है, इतना ऐसे बेस्ट बडी के टाइप रहती है, थोड़ी से भी कहीं से भी कोई ऐसा नहीं लगता कि मुनावर से किसी भी लड़की को प्रॉब्लम है। ये देख के जोकर को और जलन होती है। उसके बाद अवनीत कौर जो है वो अपना मुनावर के साथ एक रोमांटिक रील शूट करती हैं और उससे पहले अपना Instagram पे स्टोरी लगाती हैं कि my funny bunny MunawarFaruqui trying his hand at romance, all the best MunawarFaruqui। यानी कि अवनीत कौर MunawarFaruqui को प्यार से फनी बनी बोलते हुए खुद के साथ रोमांस करने के लिए ऑल द बेस्ट बोल रही हैं। अब जोकर ये देखता है, उसको और अंदर से लगता है कि भाई इसमें क्या ऐसी बात है मुनावर में जो कि मुझ में नहीं है, और ये बात तो सारी दुनिया को पता है, बस उसको ही नहीं पता है कि भाई उसके अंदर कुछ भी नहीं है, आईक्यू नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं है, पर्सनालिटी नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। उसके बाद MunawarFaruqui डांस दीवाने में जाता है तो डांस दीवाने में दो दो लड़कियां मुनावर के साथ अपना सेल्फी लेके शेयर करती हैं। एक लड़की जो लिखती है कि ये मेरा क्रश ऑफ माय लाइफ है, जो मेरा अब तक का बिगेस्ट क्रश है वो है MunawarFaruqui, और उसके इस कैप्शन के साथ अपना फोटोग्राफ शेयर करती हैं। तो ये इतनी सारी लड़कियों से MunawarFaruqui को जो प्यार और रिस्पेक्ट और जो कंफर्ट लेवल दिखाई है जिन लड़कियों ने और जिस तरह से सपोर्ट दिखाया है, ये मेन रीज़न है जोकर के जेलसी की, ये मेन रीज़न है जो कि जोकर को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है ये सारी चीज़ों को देख के। चाहे बिग बॉस के अंदर में mannara हो या फिर khanzadi हो या अंकिता हो, सबने एक टाइम पे एक्सेप्ट किया कि मुनावर जो लो फेज में बहुत अच्छे से समझाता है, उनको बहुत अच्छा गाइड किया, और घर के बाहर भी जितनी भी उसकी फ्रेंड्स हैं या फिर जो भी लड़कियां उसके साथ मिल रही हैं, चाहे कि hina khan हो या अवनीत कौर हो, सना मकबूल हो, आसना कंचनवाला हो, जानवी हो, रश्मीत कौर हो, जितनी भी लड़कियां हैं सारी की सारी मुनावर के बारे में बहुत ही अच्छा बोल रही हैं, बहुत ज़्यादा प्यार दिखा रही हैं। उसके बाद अभी हाल ही में जो हर्ष गुजराल का कॉमेडी शो आ रहा है सोनी पे, वहाँ पे हुमा कुरैशी के साथ MunawarFaruqui दिखाई दिया। हुमा कुरैशी भी मुनावर के साथ बहुत ही फ्रेंडली, बहुत ही कंफर्ट लेवल के साथ, बहुत ही प्यार से जो उसके साथ मिलती हैं, हंसी मजाक करती हैं, नोक झोंक करती हैं, ये भी अभी जोकर को देखने को मिलता है। तो ये सारी चीज़ें जब देखता है जोकर तो उसको ये है अंदर से बर्दाश्त नहीं होता और दिन रात कुछ ना कुछ ऊट पटांग बकते रहता है मुनावर के बारे में। इसके अलावा और कोई भी रीज़न नहीं है उसके अंदर की जो ये इनसिक्योरिटी है और जो लड़कियों से मुनावर को सपोर्ट मिल रहा है, ये देख के उसके अंदर का जो ठरकी आदमी है उसको ये बर्दाश्त नहीं हो रहा। मुझे तो यही लगता है कि यही मेन रीज़न है। आपको क्या लगता है? क्या आपको भी लगता है कि जो मैंने बताया है वो रीज़न सही है? अगर आपको लगता है सही है तो आप कमेंट करके बताइए। तो बस इसी बात के साथ आज की इस वीडियो को एंड करते हैं। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।